Welcome to B A M A classes channel. Sociology की ba 1st semester की ये हमारी दूसरी क्लास है। इससे पहले एक क्लास हो चुकी है, यदि आपने वो नहीं देखी है तो पहले उसको जरूर देख लीजिए। ये क्लास हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है। आपको क्वेश्चंस का आंसर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मिलेगा। इससे पहले पहली क्लास में मैं कुछ क्वेश्चंस करवा चुका हूं, उनको जरूर देख लीजिएगा। वहां पर मैंने इन क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है और आज हम बात करेंगे यहां से डिफाइन कंपटीशन। इस क्वेश्चन से हम आज अपनी क्लास की शुरुआत करेंगे। इससे पहले के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको पहली क्लास में करा चुका हूं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आगामी परीक्षा में आपकी बहुत ही हेल्प करने वाले हैं। आप चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, ये टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो पूछे जाने की बहुत ज्यादा संभावना होती है। तो चलिए प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन है डिफाइन कंपटीशन, प्रतियोगिता को परिभाषित कीजिए। प्रतियोगिता क्या है? प्रतियोगिता एक असहयोगी सामाजिक प्रक्रिया है। असहयोगी मतलब प्रतियोगिता में कोई आपका सहयोग नहीं करता है। और अब यह आधुनिक समाजों की एक प्रमुख विशेषता बनती जा रही है। अब जो आजकल की सोसाइटी है उनकी एक ये प्रमुख विशेषता बनती जा रही है। यह एक प्रकार से अप्रत्यक्ष संघर्ष है। ये एक ऐसा संघर्ष है जो डायरेक्टली नहीं है, इनडायरेक्ट है, क्योंकि इसमें सीमित वस्तुओं को प्राप्त करने के लिए विभिन्न व्यक्ति या विभिन्न व्यक्तियों का समूह एक साथ प्रयास करते हैं। तो प्रतियोगिता में क्या होता है? एक अप्रत्यक्ष संघर्ष होता है, एक इनडायरेक्ट स्ट्रगल होता है, जिसमें जो चीजें हैं वो सीमित हैं, लिमिटेड हैं, और उनको अचीव करने के लिए, उनको प्राप्त करने के लिए व्यक्तियों का समूह कोशिश करता है कि हमें मिल जाएं। इसीलिए प्रतियोगिता को क्या कहा गया? अप्रत्यक्ष संघर्ष कहा गया। या हम ये कह सकते हैं इसीलिए प्रतियोगिता को सीमित वस्तुओं पर अधिकार प्राप्त करने के लिए किया जाने वाला संघर्ष कहा जाता है। अभी आगे भी है, लेकिन पहले इंग्लिश में देख लेते हैं। Competition is a non-cooperative social process. Now it is becoming a prominent feature of modern society. It is a kind of indirect conflict because different individuals or groups try together to achieve limited objects. जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो लिमिटेड हैं और सभी इंडिविजुअल्स कोशिश करते हैं कि वो उसको अचीव कर लें। That is why competition is called the struggle to gain control over limited objects. इसी आंसर को और आगे समझते हैं। प्रतियोगिता एक और संघर्ष को कम करने का प्रयास है, तो दूसरी ओर कई बार यह संघर्ष को बढ़ावा देने में भी सहायक प्रक्रिया है। ये संघर्ष को बढ़ावा देती है, संघर्ष को बढ़ाने में सहायता करती है प्रतियोगिता। सभी व्यक्ति चेतन या अचेतन रूप से सीमित वस्तुओं को प्राप्त करने का प्रयास करते रहते हैं। अत्यधिक प्रतियोगिता समाज में विघटन ला सकती है, परंतु यह प्रतिभाओं के चयन और समाज की प्रगति की दृष्टि से महत्वपूर्ण भूमिका भी निभा सकती है। प्रतियोगिता का सबसे अच्छा फायदा यह होता है कि प्रतियोगिता के माध्यम से केवल और केवल प्रतिभाओं का ही चयन होता है। इससे होगा क्या कि समाज की प्रगति होगी, समाज की प्रगति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। हालांकि अत्यधिक प्रतियोगिता से यह भी हो सकता है कि समाज में विघटन आ जाए। संघर्ष के विपरीत प्रतियोगिता के कुछ नियम होते हैं तथा इनमें सामान्यतः हिंसा का सहारा नहीं लिया जाता। प्रतियोगिता में कभी भी हिंसा का सहारा नहीं लिया जाता। On the one hand competition is an attempt to reduce conflict, on the other hand it is sometimes a helpful process in promoting conflict. All people consciously और अनकॉन्शियसली, चेतन मन से या अचेतन मन से, Keep trying to achieve limited things, वो लिमिटेड थिंग्स को अचीव करने की कोशिश करते रहते हैं। एक्सेसिव कंपटीशन, बहुत ज्यादा competition can bring disintegration in the society, but it can also play an important role in the terms of selection of talents and progress of society. Unlike conflict, competition has few rules and generally it does not have involve violence. इसमें वायलेंस नहीं होता है। तो हमने डिफाइन किया कंपटीशन को। अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है व्हाट इज फोकवेज, जनरीतियां क्या हैं। इस शब्द का यानी जनरीतियां शब्द का सबसे पहले प्रयोग अमेरिका के प्रोफेसर ग्राहम समनर ने 1906 में अपनी पुस्तक फोकवेज में किया था। फोकवेज शब्द फोक और वेज इन दो शब्दों से मिलकर बना है, जहां फोक का मतलब होता है जन अर्थात जनता और वेज का मतलब होता है रीतियां अर्थात तरीके। कहने का मतलब यह हुआ कि कार्य करने के तरीके या रीतियां जो समाज में लोगों द्वारा अपनाई जाती हैं उन्हें ही क्या कहा जाता है, जनरीतियां कहा जाता है। This word was first used by American professor Graham Sumner in his book Folkways in 1906. The word folkways is made up of two words, folk plus ways. That is, the ways of working or the customs which are adopted by the people in the society are called folkways. इसी में और आगे समझते हैं। जब समुदाय के अनेक व्यक्ति एक साथ एक ही तरह के उद्देश्य को पूरा करने के लिए प्रयत्न करते हैं तो वह एक सामूहिक घटना होती है जिसे जनरीति यानी फोकवेज कहते हैं। यह जनरीति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होती रहती है। एक जनरेशन अपनी पुरानी वाली जनरेशन से सब कुछ सीखती है और उसी तरीके से चीजों को व्यवहार में लाती है। जैसे खाना खाने, नहाने, सोने, उठने बैठने, अभिवादन करने, वस्त्र पहनने या अतिथियों का सत्कार करने आदि के लिए समाज में जनरीतियां प्रचलित हैं। ऐसा कोई कानून नहीं है जो हमें जूते पहनने, सुबह को नाश्ता करने, बिस्तर पर सोने, गिलास से पानी पीने और कप से चाय पीने के लिए बाध्य करे, हमें फोर्स करे, लेकिन फिर भी हम ये सब करते हैं क्योंकि जनरीतियां हमें ऐसा करने को कहती हैं। When many people of a community try together to accomplish the same objective, it is a collective phenomenon which is called folkways. This tradition keeps getting passed on from the generation to the next. एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ये सारे जो ट्रेडिशंस होते हैं ये पास होते रहते हैं, सीखती रहती है पुरानी जनरेशन से नई generation. There are customs prevalent in the society for eating food, bathing, sleeping, sitting, greeting, wearing clothes, welcoming guests, etc. There is no law that forces us to wear shoes, have breakfast in the morning, sleep on the bed, drink water from a glass and tea from a cup. But still, we do all these because the norms, norms means folkways, tell us to do so. आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है डिफाइन सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, सामाजिक स्तरीकरण को परिभाषित कीजिए। सामाजिक स्तरीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें व्यक्तियों के समूहों को उच्च और निम्न स्थिति में बांट दिया जाता है, जहां पर व्यक्तियों के ग्रुप्स को अपर और लोअर क्लास में बांट दिया जाता है। और जब यह विभाजन समाज द्वारा स्वीकार कर लिया जाता है तो उसे सामाजिक स्तरीकरण कहा जाता है। सामाजिक स्तरीकरण से मतलब ऐसे समाज से है जो विभिन्न स्तरों में विभाजित रहता है। जैसे उदाहरण के लिए हिंदू समाज चार वर्गों में विभाजित है। वो कौन कौन से वर्ग हैं? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, तथा अलग अलग जातियों में भी विभाजित है। इसी प्रकार जो पश्चिमी समाज है, जो वेस्टर्न सोसाइटी है, वो पूंजीपति और सर्वहारा वर्ग, सर्वहारा वर्ग में मजदूर, किसान, गरीब लोग, ये सब आते हैं। तो पश्चिमी समाज पूंजीपति और सर्वहारा वर्ग में विभाजित है। तो ये किसका उदाहरण है? ये सामाजिक स्तरीकरण का ही उदाहरण है। Social stratification is the process in which group of people are divided into higher and lower classes, and when this division is accepted by the society then it is called social stratification. Social stratification means a society which is divided into different levels. For example, division of a Hindu society into four classes. That four classes are Brahmin, Kshatriya, Vaishya and Shudra, and different castes. उसके बाद ये different castes में भी divide है। Or the division of Western societies into capitalist and proletariat classes is an example of social stratification. Proletariat classes सर्वहारा वर्ग को कहते हैं, जिसमें गरीब लोग, मजदूर लोग, गरीब किसान लोग, ये सब आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, व्हाट इज रिलीजन? धर्म क्या है? देखिए, मानव समाज के इतिहास में धर्म का स्थान हमेशा से रहा है। धर्म संस्कृति का एक भाग होने के साथ ही मानव के सामाजिक जीवन का एक महत्वपूर्ण आयाम भी है। यह मानव के व्यवहार को नियंत्रित करने के लिए नैतिक आधारों को स्वीकार कराता है। यह मानव के व्यवहार को नियंत्रित करने के लिए किन आधारों को स्वीकार कराता है? नैतिक आधारों को स्वीकार कराता है, मोरल वैल्यूज को स्वीकार कराता है। अलौकिक सत्ता के अस्तित्व में विश्वास की एक व्यवस्था धर्म है कि कोई अलौकिक सत्ता है, उसका अस्तित्व है, वो एग्जिस्ट करता है, इसी बात का विश्वास करने की ही व्यवस्था क्या है? धर्म है। इसमें यह व्यवस्था है कि मानव अलौकिक शक्ति से डरने लगे और उसमें विश्वास करने लगे और उस शक्ति को वह अपने से अधिक शक्तिशाली मानने लगे। Religion has always had a place in the history of human society. Apart from being a part of culture, religion is also an important dimension of human social life. It provides acceptance of moral grounds for controlling human behavior. Religion is a system of belief in the existence of supernatural beings. Religion एक ऐसा सिस्टम है जहां पर हम सुपरनैचुरल बीइंग्स का एग्जिस्टेंस मानने लगे। The arrangement in this is that human start fearing and believing in supernatural power and they start considering that power more powerful than themselves. इसी में आगे समझने का प्रयास करते हैं। समाजशास्त्री इमाइल दुर्खीम ने धर्म के समाजशास्त्र में अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान दिया है। दुर्खीम के अनुसार अलौकिक शक्ति में विश्वास को ही धर्म कहा जाता है। सामान्यतः इस अलौकिक शक्ति को ईश्वर के नाम से जाना जाता है। दुर्खीम ने धर्म को सामाजिक घटना माना है। उसने इस विचार की आलोचना की है कि मानव किसी अनहोनी से भयभीत होकर धर्म को स्वीकार करता है। Sociologist Emile Durkheim has made a very important contribution to the sociology of religion. According to Durkheim, belief in supernatural power is called religion. Generally this supernatural power is known as God.
Durkheim considered religion as a social phenomenon. He has criticized the idea that humans accept religion out of fear of some untoward incidents. तो ये अभी मैंने आपको कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस कराए हैं। अब इससे आगे की जितनी भी क्लासेस रहेंगी उसमें हम लॉन्ग क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। जितने भी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको दोनों ही लैंग्वेज में समझा दूंगा अच्छी प्रकार से। और जब आप लॉन्ग क्वेश्चंस तैयार कर लेंगे तो शॉर्ट क्वेश्चंस तो अपने आप ही उनमें से तैयार हो जाएंगे। तो जल्दी ही मिलते हैं अगले पार्ट में लॉन्ग क्वेश्चंस के साथ। और यदि आप किसी और सब्जेक्ट पर वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं।